नमस्कार, आज मैं आया हूँ रलावता। रलावता के अंदर महाराव शेखा जी जो शेखावाटी वंश और शेखावाटी के प्रवर्तक हैं, यानी शेखावाटी के संस्थापक हैं, उनकी यहाँ पे निर्माण स्थली है। तो मैं अपने महान पूर्वज को यहाँ नमन करने के साथ ही आपको बताऊँगा उनका गौरवशाली इतिहास और उनकी जो ये समाधि है यहाँ पे या उनका जो स्मारक है, उनकी निर्माण स्थली है, उसके हम आपको दर्शन कराएंगे और यहाँ के बारे में, शेखा जी के बारे में पूरी जानकारी देंगे और यहाँ के सारे दृश्य दिखाएंगे। ये देखिए मेरे पीछे ये अरावली की सुरम्य पहाड़ी है, ये सुरम्य पहाड़ी नज़र आ रही है। इसी की तलहटी के अंदर महाराव शेखा जी का यहाँ पे देहावसान हुआ था, उनका निधन हुआ था। यहाँ से पास ही थोड़ी दूर पास घाटवा है, घाटवा के अंदर वो युद्ध करके यहाँ पे उनकी सेना ने यहाँ पड़ाव डाला हुआ था और उनका ये अंतिम समय यहीं बीता था। बाद में उनका दाह संस्कार भी यहीं किया था। तो चलिए देखते हैं अंदर कि उनका स्मारक में क्या बना हुआ है, उनकी प्रतिमा कितनी बड़ी लगी हुई है, जिसका पीछे राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल जी ने उद्घाटन किया था। जिस जगह पे मैं बैठा हूँ ये ये जगह है, यहाँ पे शेखावाटी और शेखावत वंश के प्रवर्तक राव शेखा जी ने यहाँ पे उनका यहाँ पे दाह संस्कार हुआ था। यहाँ पे जो ये स्मारक बना हुआ है और स्मारक के बाहर ये थोड़ा सा बरामदा और ये कैंपस बना हुआ है। इसी के बाहर एक खेजड़ी का पेड़ था, उसी पेड़ के नीचे उन्होंने प्राण त्यागे थे और थोड़ी सी दूर यहाँ पे उनका दाह संस्कार किया गया था। देखिए ये यहाँ पे उसी समय की एक छोटा सा उनका स्मारक बनाया था, जिसको यहाँ पे लोकल भाषा में छतरी बोलते हैं। बाद में ये छतरी थोड़ी जीर्ण शीर्ण हो गई तो इसका पुनरुद्धार किया गया और इसको ये देखिए नए स्टाइल के अंदर ये पत्थर वत्थर ये लगा करके ये इसका पुनरुद्धार किया गया। इस प्रांगण के अंदर काफ़ी यहाँ पे ज़मीन भी छोड़ी हुई है ताकि यहाँ की जो यहाँ की जो व्यवस्था देखते हैं जो पुजारी, उनका खर्च बसर चल सके। आपको मैं बता दूं कि हमारे पूर्वज शुरू से ही व्यवस्था करते थे कि जो इस तरह के जो स्थल की देख रेख करता था उनके लिए काफ़ी भूमि छोड़ते थे ताकि वहाँ पे पुजारी खेतीबाड़ी करके अपना खर्च चला सके और उनसे जो ज़मीन जोती नहीं जा सके वहाँ पे आसपास के पशुपालक अपने जानवर चरा सकें ताकि पशु भी चर सके। एक तरह से ये उनकी जो व्यवस्था होती थी ये पर्यावरण के बहुत ही अनुकूल होती थी। तो ये इसी तरह से ये जो बाहर काफ़ी जगह छोड़ी हुई है और उसके अंदर आपने भी देखा होगा एक बहुत बड़ी मूर्ति भी लगी हुई है। तो शेखा जी के बारे में मैं आपको बताऊं कि राव शेखा जी का जन्म हुआ, उसके तेरह साल बाद ही उनके पिता की मृत्यु हो गई और पिता के निधन के बाद तेरह साल की उम्र में उनको गद्दी पर बिठा दिया गया। उसमें उस समय एक लाग, लाग थी उनके कि उनके दादाजी के टाइम से ही कि आमेर को यहाँ पे उनके जो शेखा जी के दादाजी थे बालाजी, उनको घोड़े पालने का बहुत शौक था और वो एक तरह से देखा जाए तो उसमें बहुत ही माहिर थे। और दूसरा जो इनकी राजधानी थी अमृतसर, अमृतसर के आसपास की ज़मीन थी वो घोड़े चराने के लिए बहुत उपयुक्त थी।
तो बालाजी वहाँ पे घोड़े पालते थे और वो एक आमेर के जो राजा थे उनके बड़े भाई थे, तो बड़े भाई को गिफ्ट स्वरूप, भेंट स्वरूप वो कुछ वहाँ पे जो नए नस्ल के जो बछेरे होते थे वो उनको भेंट करते थे, घोड़ों के जो बच्चे भेंट करते थे। लेकिन बाद में ये हुआ कि आमेर वालों ने उसको एक तरह से लागू समझ लिया कि ये तो हमारा हक है और ये एक तरह से उनका टैक्स है। लेकिन जब राव शेखा जी तेरह साल की उम्र के अंदर ये जब राजगद्दी पे बैठे तो शेखा जी ने वो जो यहाँ से जो घोड़ों के बच्चे भेजे जाते थे आमेर, उन्होंने भेजने बंद कर दिए, क्योंकि उनको ये लगा कि मैं इनके अधीन क्यों हो गया। और उन्होंने स्वतंत्रता के लिए हाथ पैर फैला दिए और उनके पास उस समय करीब बारह या चौबीस गांव थे। लेकिन शेखा जी ने अपने पुरुषार्थ के बल पर, अपने बाहुबल के दम पर आसपास के तीन सौ साठ गांवों के ऊपर उन्होंने कब्जा करके एक विस्तृत राज्य कर लिया। उससे हुआ क्या कि आमेर के जो शासक थे उनके अंदर भय पैदा हो गया कि ये ताकतवर होता जा रहा है और हो सकता है कि आने वाले टाइम में हमें हमारा राज्य भी ना छीन ले। तो उन्होंने वो जो जो उनके दादाजी के टाइम से जो घोड़े घोड़ों के बच्चे भेजने की जो प्रथा बन गई थी, जो प्रचलन रिवाज में आ गया था, तो उन्होंने कहा कि भाई वो घोड़े भेजो। उसी की आड़ में आमेर नरेश ने उनके साथ लड़ाइयाँ लड़ी। काफ़ी युद्ध होने के बाद आखिरी जब युद्ध हुआ उस समय राव शेखा जी के पास कुछ पठान भी उन, उन्होंने सेना में भर्ती कर लिए थे और उनके दम पर जब आमने सामने सेनाएं हुई तब शेखा जी के जो चाचा थे नरू जी, उनको ये लगा कि ये आपस के अंदर भाइयों के अंदर काफ़ी झगड़ा हो रहा है, तो उन्होंने बीच बचाव करके और संधि करवा दी और शेखा जी को स्वतंत्र राज्य का दर्जा दे दिया। अब मेरे साथ जितेंद्र सिंह जी, मैंने जैसे अभी आपको ये शेखा जी के बारे में संक्षिप्त जानकारी दी है, तो आपकी क्या जिज्ञासा है? दरअसल जितेंद्र जी जो देवस्थान बोर्ड के सदस्य हैं, आज हम मेरे साथ यहाँ पे अपने महान पूर्वज को नमन करने आए हैं और इनकी काफ़ी जिज्ञासा है इतिहास को लेकर के, तो आप क्या पूछना चाहेंगे इस बारे में?
हम मारवाड़ में जाते हैं रिश्तेदारियों में, तो अपन जो शेखावत हैं उनको कहते हैं आप मुसलमानों से मिले हुए हैं, ये शेख नाम क्यों पड़ा शेखा जी का?
देखिए, ये शेख जो नाम पड़ा है वो मोकल जी को संतान नहीं थी, तो उन्होंने दिलीप के आदर्शों पे गौ सेवा शुरू की।
जी। जी।
तो वो अपनी गायें चरा रहे थे, उसी टाइम ये जो शेख चिश्ती जो है ये यहाँ से निकल रहे थे, ये दिल्ली की तरफ जा रहे थे अफगानिस्तान से आकर के। तो रास्ते में मोकल जी मिले, तो जाहिर है आज भी जिसको संतान नहीं होती तो साधु संतों के सब चक्कर लगाते हैं, तो वहाँ जब मिल गए तो उन्होंने अपना बताया कि उन्होंने कहा कि यार एक यहाँ का शासक होकर के यहाँ गायें चरा रहा है। फ़कीर ने पूछा कि भाई तू शासक होकर यहाँ गायें चरा रहा है, तो उन्होंने कहा कि मेरे संतान नहीं है और मैं अपने महान पूर्वज दिलीप उनके आदर्शों पे चल करके गौ सेवा कर रहा हूँ। तब फ़कीर ने कहा कि भाई मैं भी तुम्हारे लिए दुआ करूँगा।
तो फ़कीर ने दुआएं की दुआएं की और उसके बाद पुत्र पैदा हुआ। तो उन्होंने उस फ़कीर की याद में, उसका नाम शेख था, तो उसकी याद में इनका नाम शेखा रख दिया, शेखा रख दिया। और राव उनकी पदवी होती है, जो राजा राव महाराव जो पदवी होती है, इसलिए maharao shekhaji या rao shekhaji के नाम से ये प्रसिद्ध हुए। तो ये शेखा जी के बारे में जानकारी थी। और भी आपको यदि कोई जानकारी चाहिए तो अगले वीडियो के अंदर फिर हम आपको जानकारी देंगे। तब तक जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।